नमस्कार, InKhabar में आपका स्वागत है। काशी के डोम राजा जगदीश चौधरी का अचानक निधन हो गया। उनकी उम्र महज 55 साल थी। पिछले साल लोकसभा चुनाव से पूर्व अचानक वो सुर्खियों में आ गए थे और सुर्खियां बने थे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का प्रस्तावक बन करके। PM मोदी के वो प्रस्तावक कैसे बने, उनको किस लिए और कब चुना गया, ये सुनिए उन्हीं की जुबानी।
इस वक्त हैं हम त्रिपुरा भैरवी घाट की तरफ और आ, मकान है वो डोम राजा जगदीश चौधरी का। हम जानेंगे उनके जीवन के कुछ अनछुए पहलुओं को, ख़ास तौर से जब से वो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के प्रस्तावक बने हैं तब से अचानक लाइमलाइट में आ गए। तो जगदीश चौधरी जी क्या सोचते हैं प्रधानमंत्री का प्रस्तावक बनने के बाद, उनके रूटीन में, उनके जीवन में क्या चेंजेज आए? सबसे पहला यही सवाल जगदीश चौधरी जी।
हम तो एक हम ये सोचते हैं कि जब इतना बड़े देश के प्रधानमंत्री मोदी जी इतना देश के लिए कर रहे हैं और इतना अच्छा काम है ये कि जो कि जो पाँच साल में कोई आज तक किया नहीं, कोई प्रधानमंत्री नहीं किए, जो कि आज मोदी जी जो कर रहे हैं तो इसको लेकर हमको बहुत खुशी है।
आपको सबसे पहले जानकारी कब मिली और ये सिलसिला कैसे शुरू हुआ कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जब नामांकन करेंगे तो उनका आपको प्रस्तावक बनना है?
ये करीब करीब हमको पंद्रह बीस दिन पहले से मिला है।
तो को, कौन प्रपोजल लेके आया था उनकी तरफ से?
उनके मतलब एक हमारे महाल के थे वही हमको ये किए।
उसके बाद ये सूचना दी गई कि आपको बनना है।
जी हाँ।
और उसके बाद जैसा कि आपने इनको सुना, बहुत ही सहज एवं सरल थे। इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का प्रस्तावक बन करके वो चर्चे में आ गए थे। थोड़े दिनों तक लोगों का आना जाना लगा रहा, लेकिन फिर उनकी ज़िंदगी अपनी पटरी पे वैसे ही चलने लगी जैसे चलती आ रही थी। यानी कि मणिकर्णिका घाट पे शवों को जलाने का काम, जो उसमें बारी बारी से जब मौका मिलता है, क्योंकि बहुत सारे परिवार हैं, उसी बारी को वो खुद ही आवंटित करते हैं कि कब किसका नंबर आएगा, और इस तरीके से वो एक दिन अचानक चले गए। तो आप ऐसी खबरों के लिए देखते रहिए हमारा digital channel InKhabar. Thank you.
InKhabar channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें।